Hello friends, Madhvi Academy 2.0 का स्वागत है। तो आज मैं आपके लेकर आई हूँ class 10th का साइंस का full solution pre board exam का। ये लेटेस्ट है 2022। इससे बहुत सारे आपके क्वेश्चन यूपी बोर्ड के एग्जाम में डिक्टो मिलेंगे, उसी पैटर्न पे जो सवाल होंगे वो मैं आपको समझा दूंगी। और आप कॉपी पेन लेके बैठे। जब भी मैं पेपर सॉल्यूशन करवाऊँ मैं आपको बार बार बोलती हूँ कि आपके हाथ में कॉपी पेन होना चाहिए, क्योंकि एक बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो मैं एक्स्ट्रा बोल देती हूँ, इसमें जो नहीं होते हैं वो आए हुए होते हैं, तो आप उसको नोट डाउन करते चलो। अगर आपकी तैयारी बेस्ट है तो आप देखिए इसमें आप कितना तक क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हैं। अगर आपने पूरे क्वेश्चन डिक्टो कर लिए पूरे सॉल्व, तो जान लो कि आपका अच्छी तैयारी है। ठीक है, और भी आप अपना बेस्ट दे सकते हैं। सारे सॉल्यूशन देख लीजिए जितने हमने करवा रखे हैं, और सवाल जितने भी करवाए वो ऑब्जेक्टिव भी करवा दिए सारे। इसकी प्लेस बनी हुई है, तो आप वहाँ पे जाके अपनी तैयारी को और अच्छा कर सकते हैं। तो देख लेते हैं। 70 मार्क्स का पेपर होता है, 30 मार्क्स आपके प्रैक्टिकल के होते हैं, सेम सारे सब्जेक्टों में जो भी छः होते हैं। टाइम 3 घंटे 15 मिनट का होता है, 15 मिनट आपको पेपर रीड करने के लिए मिलते हैं, 3 घंटे में आपको पेपर करना होता है। यहाँ पे लिखा हुआ है एक्स्ट्रा। जो खंड में होता है का खा गा में ये डिवाइड होता है, और सभी में आपको एमसीक्यू मिलेंगे, हर खंड का में भी मिलेंगे, फिजिक्स से रिलेटेड इसमें, केमिस्ट्री इसमें, बायो। ये हमारा पैटर्न होता है। तो फटाफट देख लेते हैं फिजिक्स के एमसीक्यू, और सारे क्वेश्चन आपको करने हैं। सभी प्रश्न हमारे देखो इसमें अंक भी दे रखे होते हैं। तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, फोकस दूरी, समतल दर्पण की फोकस दूरी होती है। समतल दर्पण की फोकस, इससे देखो आपके 3 क्वेश्चन तैयार होंगे। समतल दर्पण की फोकस दूरी कितनी होती है? ये होती है अनंत। ठीक है, एक क्वेश्चन ऐसा आता है कि दूर, दूर बिंदु कहाँ बनता है, तो वो भी आपका क्या होगा, अनंत होगा। समतल दर्पण की फोकस दूरी भी अनंत होती है। अगर आपसे पूछे स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पूछे, तब आप 25 सेंटीमीटर लाएंगे। ठीक है, कितना लाएंगे, 25 सेंटीमीटर। ये आप ध्यान रखना। और ये आप तीनों क्वेश्चन अच्छे से ध्यान रखेंगे। समतल दर्पण की पूछे तो अनंत, दूर बिंदु कहाँ बनता है तो भी अनंत, और नेत्र का अगर पूछे इस पर जिसकी न्यूनतम दूरी कितनी होती है तो 25 सेंटीमीटर। ठीक है, इस तरह से आपको तीनों क्वेश्चन अच्छे से याद होने चाहिए। सेकंड ऑप्शन देखो, एक अश्वशक्ति बराबर कितना होता है, इसे हॉर्स पावर कहते हैं इंग्लिश में। और ये मैंने न्यूमेरिकल में आपको कई बार बताया था, जब आपको न्यूमेरिकल करवाए थे, इसकी अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, सारे न्यूमेरिकल कर लो सारे चैप्टरों के, तो 20 नंबर आपके सिक्योर हो जाएंगे सम से। अभी आप इस पेपर में भी देख सकते हैं, इससे पेपर मैंने पहले भी करवाया था 2018 का, 20 का, तो उसमें भी आप देख सकते हैं कितने सारे सवाल पूछे गए थे। तो इसका आंसर है 746 वाट। अगर आपकी पी की वैल्यू टू एच पी में दे रखी है तो आप बाट बनाने के लिए क्या करेंगे, two into seven four six करेंगे, जितनी भी वैल्यू हो तब वो आपका बाट बन जाएगा। क्लियर।
थर्ड देखो, एक टेस्ला, टेस्ला किसका मात्रक होता है? चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का। इनके चार मात्रक होते हैं, gauss, tesla, newton ampere metre, ठीक है। तो आप इसका आंसर होगा एक टेस्ला बराबर होता है एक वेबर मीटर स्क्वायर के, इसके बराबर होता है एक टेस्ला। नेक्स्ट देखो, ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है सबसे ज़्यादा, इस टाइप का क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है बोर्ड के एग्जाम में। अब तक जितने भी एग्जाम हुए उनमें एक ना एक क्वेश्चन ऐसा जरूर पूछा जाता है, या वेरी शॉर्ट में लेगा या एमसीक्यू में ले लेगा, पर देगा जरूर। या तो यहाँ पे क्षमता पूछ लेते हैं या फोकस दूरी, तो आपको दोनों फॉर्मूले आने चाहिए। क्षमता में पी, पी से लिखते हैं इसको, वन अपॉन एफ होता है, और सेंटीमीटर में हंड्रेड अपॉन एफ होता है। इससे आप एफ निकाल सकते हैं। और ये वाला क्वेश्चन मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ कि वक्रता त्रिज्या को कैसे लिखते हैं, आर से, अब तरह तो माइनस में लेंगे और फोकस दूरी हमसे पूछी है। ये आंसर आपको माइंड में ही निकाल देना है बस। कैसे, फोकस दूरी है तो आधा कर दो और आर पूछा हो तो उसका डबल कर दो। तो फोकस दूरी है तो इसका बीस का आधा कितना होगा, दस, और अवतल है तो माइनस में, तो इसका आंसर कितना होगा, माइनस का टेन सेंटीमीटर। आधा कैसे होगा वो देख लो आप, क्योंकि एफ इजकल टू फार्मूला होता है आर अपॉन टू, अवतल है तो माइनस में वैल्यू रहेगी तो माइनस का टेन इस तरह से आ जाएगा। आप ध्यान से रखना, कभी भी एमसीक्यू में आए तो आपको माइंड में आंसर फटाफट से एक सेकंड में निकाल देना है। आर पूछे तो आधा कर दो एफ का, आर अगर गिवन हो, एफ पूछे तो आधा करना है, ठीक है। और एफ पूछे तो आर, अगर पूछे एफ दे रखा हो, आर निकालना हो तो उसका जस्ट डबल कर दो। अगर यहाँ पे आर निकालना होता तो ये आंसर प्लस में चालीस आता, इसीलिए वो कंफ्यूज करने के लिए दो आंसर जरूर देगा, आधा करके और मल्टीपल करके। पर आपको ध्यान रखना है कि एफ निकालनी हो तो आधा करेंगे, आर निकालनी हो तो डबल करेंगे। तो ये हो गया आपका माइनस टेन, क्लियर। उत्तल होता तो प्लस का टेन लेते ये वाला, और आर पूछा होता तो ये प्लस का फोर्टी आ जाता उत्तल में। नेक्स्ट है स्नेल के अपवर्तन का नियम। इस चैप्टर में से वर्ण विक्षेपण किसे कहते हैं, विबग्योर जो क्रम होता है इनका सही क्रम जो इंद्रधनुष बनता है, ये आपको क्रम में याद होने चाहिए, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. लाल और बैंगनी में आपको प्रकीर्णन पूछे जाते हैं, प्रकीर्णन किसका अधिक होता है किसका कम, तरंग दैर्ध्य, ये आपको दोनों में अच्छे से याद होना चाहिए। या प्रकाश का परावर्तन का नियम पूछा जाता है, अपवर्तन का नियम, इसमें देखो स्नेल का पूछ लिया है, इसके सवाल भी मैंने करवाए हैं। तो इसकी डेफिनेशन कैसे लिखेंगे स्नेल के नियम की, वो देख लो। इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है sine I upon sine R.
Is equal to constant यानी नियतांक। Clear, I upon R. Definition कैसे लिखेंगे? किन्हीं दो माध्यमों के लिए, कोई दो माध्यम होते हैं, इधर से ऐसे आती है कांच से जल में या जल से कांच में, तो किन्हीं दो माध्यमों के लिए एक ही रंग की प्रकाश के लिए आपतन कोण की ज्या, इसे ज्या बोलते हैं हिंदी में से, आपतन कोण की ज्या अपवर्तन कोण यानी आर, अपवर्तन कोण ज्या के अनुपात का एक नियतांक होता है यानी कांस्टेंट। इसी से आपका पूरा सवाल बन गया। तो यही स्नेल का नियम है। कैसे लिखोगे? किन्हीं दो माध्यमों के लिए एक ही रंग के प्रकाश के लिए आपतन कोण की ज्या तथा अपवर्तन कोण की ज्या, दोनों का क्या होता है? अनुपात होता है जो नियतांक होता है। इसी को स्नेल का नियम कहते हैं। फिर आपको ऐसे फॉर्मूला लिख देना है। क्लियर? आप कॉपी पे नोट डाउन करते हो सारे फॉर्मूले जितने भी कराऊँ, जितना भी एक्स्ट्रा बता रही हूँ वो सब आपको करते जाना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये दूरदर्शी निकटदर्शी मैंने आपको अच्छे से करवा रखे हैं। क्या होते हैं सारे दोष? निकट में अवतल का यूज होता है, दूर में उत्तल का। और निकट में क्या होता है? पास की वस्तुएँ तो दिखाई देती हैं, दूर की नहीं। और दूर में होता है दूर की दिखाई देती है, पास की नहीं। आपको अच्छे से आने चाहिए। तो इसने पूछा हम वाहनों में उत्तल दर्पण को पश्च दृश्य दर्पण के रूप में वरीयता क्यों देते हैं? आपने देखा होगा बाइक वगैरह में साइड में जो मिरर लगे होते हैं उसमें उत्तल लेंस क्यों यूज होता है? इसने पूछा कि उत्तल दर्पण का यूज क्यों किया जाता है, अवतल दर्पण क्यों नहीं लेते हैं? तो आप पहले तो आंसर ये लिखेंगे यहीं से कि उत्तल दर्पण को पश्च दृश्य दर्पण के रूप में वरीयता इसलिए देते हैं क्योंकि इसका जो प्रतिबिंब होता है हमेशा सीधा बनता है, सीधा बनेगा। आप बाइक चला रहे हो, अगर पीछे से कोई गाड़ी वगैरह आ रही है, अगर वो सीधा प्रतिबिंब दिखाई दे तो तभी तो आपको दिखाई सम, समझ में आएगा क्या है चीज़। अगर उल्टा प्रतिबिंब दिखाई देगा तो आपका एक्सीडेंट हो जाएगा। ठीक है, सबसे पहला पहला तो रीजन यही कि इसका प्रतिबिंब जो होता है वो क्या बनता है, सीधा, इसलिए उत्तल को लेते हैं। दूसरा रीजन ये है, ये क्या होते हैं, समतल के दर्पण में उत्तल दर्पण जो होता है वो बहुत बड़े क्षेत्र को कवर करता है, मतलब थोड़े से एरिया को नहीं, बहुत ज़्यादा एरिया के कवर को दिखाता है। पीछे जितने वाहन आते हैं तो उसको ज़्यादा क्षेत्र में करके दिखा देता है। ये आप लिख देंगे। ऐसे रीजन लिखना है, इसकी दृष्टि क्षेत्र बहुत अधिक होता है, ठीक है, क्योंकि ये बाहर की ओर वक्रित होते हैं। ऐसे तो होता है उत्तल, ऐसे अवतल होता है ऐसे। अवतल का यूज होता है नाक, कान, गले, इनको देखने में डॉक्टर का यूज करते हैं, दांत को, ठीक है, उसमें करते हैं। और उत्तल का अच्छे से याद रखना, इसमें रीजन पूछा है क्यों देते हैं, क्योंकि एक तो आप प्रतिबिंब सीधा बनता है, दूसरा रीजन है कि इसका जो दृष्टि क्षेत्र होता है वो बहुत अधिक होता है, मतलब बहुत ज़्यादा एरिया को कवर करता है, पीछे के ज़्यादा एरिया को दिखा देता है आपको मिरर में साइड में। तो ये रीजन है। दो नंबर में आप सिंपल से लिख देंगे। थर्ड देखो, दूरदृष्टि के निवारण के लिए लेंस पूछ लिया बस। निकट दूरदृष्टि में क्या होता है, उत्तल, उत्तल लेंस लगता है, ठीक है। और निकट पूछता तो कौन सा लगता है? अवतल। ट्रिक बताई थी मैंने, नी अ, नी अ करके देख लिया करो, मतलब निकट में अवतल लेंस लगता है, ठीक है। उत्तल में दूरदृष्टि में होता है उत्तल। डेफिनेशन पूछी जाती है बहुत सारी, इससे मैंने पहले वाले पेपर सॉल्यूशन में जितने अब तक डाले उसमें मैंने बताया हुआ, कई बार ये क्वेश्चन आया था निकट दूर वाला, उसमें भी अच्छे से करवा रखा है। आपको अच्छी तैयारी करनी, सारे पेपर सॉल्यूशन देखो, जितना भी बताया गया वो सब करो, सवाल करो, तब आपके अच्छे नंबर आ जाएंगे इसमें। और ये सब्जेक्ट ऐसे इससे आप अपने नंबर बहुत अच्छे स्कोर कर पाएंगे। साइंस हो गया, इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया, तो ये बच्चे अच्छे से कर सकते हैं, इसमें अपने नंबर और परसेंट अच्छी बन सकती है आपकी। तो इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये आपका कौन सा है, सिक्स का का, ये दोनों चॉइस है, सम्स भी है और डेफिनेशन भी है। आप चाहे ये कर लो या सवाल कर लो, मैं आपको दोनों बता देती हूँ। उत्तल लेंस के प्रथम और द्वितीय फोकस की परिभाषा और आरेख खींचना है। तो पहले परिभाषा सुन लो प्रथम फोकस की। उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष पर स्थित एक निश्चित बिंदु जिससे चलने वाली प्रकाश किरणें लेंस से अपवर्तन के बाद मुख्य अक्ष के क्या हो जाते हैं, समांतर। अभी डायग्राम समझाऊंगी, जैसे ये उत्तल हो गया, ठीक है, यहाँ से कोई किरण आ रही है, पहले मैं आपको थोड़ा सा डायग्राम बना दूँ। जैसे ये उत्तल हो गया, यहाँ से किरण आ रही है कोई, ठीक है, ये डेड डैश हो रहा, फिर यहाँ से ये सीधा निकलेंगे समांतर होके, ऐसे ऐसे ऐसे, ये समांतर हो गई। यहाँ पे जहाँ से ये निकल रही है उसको एफ वन मान लेंगे, फोकस वन यानी प्रथम द्वितीय फोकस, ठीक है, इतनी दूरी एफ मान लेंगे, जो लेंस है ये इसको एल लिख लेंगे यहाँ पे। तो यही डेफिनेशन बनेगी कि उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष पर स्थित, ये अच्छे से डेडस मान लेंगे, मुख्य अक्ष पर स्थित एक निश्चित बिंदु से चलने वाली, ये निश्चित बिंदु से चलनी है किरण है, ठीक है, लेंस से अपवर्तन के पश्चात जैसे लेंस से गुजरेंगी तो क्या हो जाएंगी, समांतर हो जाएंगी। उत्तल लेंस का ये प्रथम फोकस कहलाता है, यहाँ पे जो एफ वन है प्रथम फोकस कहलाता है। ये आप डायग्राम, ये किरण आरेख हो गया इसका। अब द्वितीय वाला देख लो, पहले डेफिनेशन सुन लो। इसमें भी यही है, मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश किरणें उत्तल लेंस से अपवर्तन के पश्चात मुख्य बिंदु पर मिलती हैं, उसे द्वितीय फोकस कहते हैं। उसका जस्ट उल्टा करना है, वहां पर समांतर हो रही थी, इसमें क्या है कि समांतर होके जैसे आ रही हैं और एक बिंदु पर आके क्या होंगी, मिल जाएंगी। यहाँ पे से हमने मान लिया द्वितीय फोकस, डेड ड्रेस करेंगे, ये हमने एक एफ टू यहाँ मान लिया, ठीक है। अब जितनी भी किरणें आ रही सब एक बिंदु पर आकर मिल जाएंगी, ऐसे ऐसे यहाँ मिल गई ना आके, तब आपका ये द्वितीय फोकस यानी एफ टू कहलाएगा। समझ रहे हो? एफ वन में क्या था, उल्टा था, ऐसे सारी किरण आके इधर समांतर होती थी, इसमें समांतर तो पहले से ही है, जैसी लेंस से निकलेंगी वहाँ पे एक बिंदु पर आके मिल जाएँगी सारी, ये मिल रही हैं, जस्ट उसका उल्टा बनाना है, तब आपका ये द्वितीय फोकस यानी एफ टू कहलाएगा। समझ गए? डेफिनेशन अच्छे से याद रखना, सेम वही है, बस इसमें जस्ट उल्टा करना है। समांतर आने वाली प्रकाश किरणें एक बिंदु पर आके जब मिल जाती है तो उसको बोलते हैं द्वितीय फोकस। अपनी भाषा में आप समझ के लिख देंगे, आरेख खींच देंगे, ठीक है। अगर आपको ये नहीं आ रहा है, इससे पहले भी मैंने ये क्वेश्चन करवा रखा है पेपर सॉल्यूशन में, तो आप इस सवाल देखो किस तरह से करना है। थोड़ा सा हार्ड लेवल दिया, वैसे इतना आपको डायग्राम वाले भी इस तरह से मिलते हैं, मैंने करवा रखे हैं, उनमें से भी आपको मिल जाएगा। ये भी थोड़ा हार्ड लेवल भी देख लो, कहीं से भी आ जाए आपका पेपर में छूटना नहीं चाहिए बस। इसके लिए थोड़ा सा एक पेज पहले समझ लेते हैं। देखो, दो विद्युत दो विद्युत प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर उनका तुल्य प्रतिरोध, मतलब श्रेणी में अगर हम जोड़ें इस तरह से आर वन आर टू, तो तुल्य प्रतिरोध कितना आ रहा है, पच्चीस आ रहा है। अब हमें वो डिजिट अभी पता नहीं है, डिजिट हमें अभी वो पता नहीं है, ठीक है। और अगर समांतर में जोड़ें, ऐसे करके जोड़ें, तब उनका टोटल प्रतिरोध कितना, आर चार आ रहा है, तो वो हमें डिजिट फाइंड आउट करनी है। तब आपको प्रतिरोध बताना, श्रेणी में जोड़े तो पच्चीस आए, समांतर में जोड़े तो चार आए। अब वो डिजिट देखो कैसे फाइंड करेंगे, इसमें कैसे फाइंड करेंगे वो देख लो। एक पेज ले तो खाली, फिर बताते हैं आपको। आप कॉपी पे एक एक स्टेप नोट डाउन करते चलो, क्योंकि पेपर में कोई भी आ सकता है तो आपका गलत ना हो। मैंने आपको ये स्टेप बता दिया, छोटा सा लिखूंगी। आर वन श्रेणी में जोड़े तो पच्चीस आए, और समांतर में अगर हम जोड़ेंगे, आप लिखते जाओ क्योंकि मुझे यहाँ से रफ करना पड़ेगा, फिर यहाँ पे फोर आए, ठीक है। अगर हम इसका एलसीएम लेंगे तो ये हमारी इक्वेशन बनेगी, नीचे तो एलसीएम आएगा आर वन आर टू, ठीक है। इन दो इसका इससे करो R one R two is equal to four, ये बनेगा, ठीक है। एलसीएम लेकर अगर हम करेंगे तो R one plus R two ऐसे रख दो, R one R two upon twenty five. अब वैल्यू पलट जाएगी, समांतर क्रम में है ना, ये फोर है तो देखो आपको कन्फ्यूजन नहीं होना है, कैसे करना है, एक बटे आर वन, वो वैल्यू आप ऐसे लिख देना, एक बटे are to और ये था हमारा एक बटे चार, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ऊपर आएगा R one plus R two upon R one R two. ये इसका एलसीएम ले ले, आर वन का हमने इसमें किया वन में तो आर वन आया, are to का वन में किया तो are to, और इन दोनों का एलसीएम नीचे आ गया, ऐसे रख दिया वन अपॉन फोर। अब वैल्यू पलट जाएगी, समांतर में वैल्यू पलटती तो आर वन are to तो ऊपर पहुंच जाएगा और R one plus R two नीचे आ जाएगा, फिर वन हट जाएगा नीचे फोर। फिर से लिखते हैं यहाँ पर तो स्पेस, तो आर वन are to ऊपर पहुंच गया, वैल्यू पलट गई। आप कॉपी पे नोट डाउन करो तो आप समझते जाओगे। और नीचे आएगा आर वन are to, और वन जो नीचे ऊपर वन अपॉन फोर था ना वो फोर रह जाएगा, नीचे वन का मीन्स नहीं होता। अब वैल्यू रख दो आर वन are to की, थोड़ा लेंथी सवाल है देखो, आर वन are to नीचे R one plus R two बराबर कितना था, पच्चीस था, तो इसकी जगह हम पच्चीस रखेंगे, प्लस फोर है, इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो R one R two is equal to कितना हो जाएगा, हंड्रेड, ठीक है। आर वन are to की वैल्यू मल्टीपल में कितनी आएगी, हंड्रेड। अब देखो ये आ गया R one R two equal to hundred. अब एक फॉर्मूला होता है, जैसे ए, ए माइनस बी का स्क्वायर का करते हैं ना, इसी तरह से फॉर्मूला आना आर माइनस are to का whole square, R one plus R two का whole square minus four R one R two, ये फॉर्मूला लगेगा, ठीक है, जैसे ए बी में लगते हैं। तो R one plus R two की वैल्यू कितनी थी, प्लस में कितनी थी, ट्वेंटी फाइव, पच्चीस का square minus four into R one R two की वैल्यू कितनी है, हंड्रेड है, तो यहाँ पे फोर हंड्रेड हो जाएगा। तो पच्चीस का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः सौ पच्चीस, पच्चीस का कितना हो जाएगा स्क्वायर, छः सौ पच्चीस, ठीक है। पच्चीस माइनस छः सौ पच्चीस माइनस इसका कितना हो, सौ। अब देखो थोड़ा सा मैंने इसमें लॉन्ग में कर लिया है, इससे आप कंफ्यूज ना हो। R one plus R two का whole square minus four R one R two, यही तो था। तो R one plus R two की वैल्यू कितनी है, पच्चीस, यहाँ रख लेंगे, minus four into R one R two की वैल्यू कितनी थी, हंड्रेड, तो पच्चीस का आएगा छः सौ पच्चीस, ये चार सौ, तो कितना आएगा इसका माइनस करके आएगा दो सौ पच्चीस, ठीक है, दो सौ पच्चीस आया। अब देखो क्या करेंगे, अंडर रूट लगा हुआ है हमारा आगे, आगे अंडर रूट लगाओ तो आर वन आर टू का इस पर अंडर रूट अगर चढ़ा देंगे स्क्वायर का दो सौ पच्चीस का, तो R one plus R two is equal to कितना आएगा पंद्रह, ठीक है, ये कितना आएगा पंद्रह। अब देखो सॉल्व कैसे करना, थोड़ा लॉन्ग सम से। अब R one plus R two इसका मान आया, इसका तो हमारे पास पता था पच्चीस है, दूसरा हमने निकाला R one minus R two, इसका निकाला हमने पंद्रह, तो are to से प्लस माइनस एक कैंसिल हो गया, तो two R one is equal to आया फोर्टी, तो आर वन की वैल्यू निकल आई बीस, कितना आ गया बीस ओम। जब आर बीस निकाला है तो आर वन निकाला है तो are to भी निकाल लेंगे, तो फॉर्मूला इसी में रख दो, R one R two equal to बीस होता है, ये बीस निकला है। अब यहाँ से रुको फिर से लेते हैं step, R one R two equal to क्या था पच्चीस, ठीक है, तो आर वन का मान हमने कितना निकाला है अभी बीस, यहाँ बीस रख देंगे, यहाँ पच्चीस था, तो are to निकालेंगे तो बीस माइनस पंद्रह, ये माइनस है यहाँ पे, कितना आएगा पाँच। तो आर वन निकला बीस और are to निकला फाइव। और उसने कंडीशन क्या रखी थी, उसने ये बोला था आर वन हमने बीस निकाल लिया, are to to और ये फाइव, उन्होंने जोड़ा था कि दोनों को जोड़ के पच्चीस आना चाहिए, तो श्रेणी क्रम में अगर हम बीस और पाँच को जोड़ेंगे तो कितना आएगा पच्चीस आ रहा है, और एलसीएम अगर अपॉन में इसको जोड़ेंगे एक बटे बीस एक बटे पाँच को, तो हमारा आंसर चार ही आएगा, ठीक है, आप करके देख लेना। तो इससे प्रूफ होता है कि ये दो डिजिट हमारी सही निकली हैं, बीस ओम और पाँच ओम। थोड़ा लॉन्ग प्रोसेस है, इसको दोबारा से कॉपी पे करना, नहीं आए तो कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं फिर से अलग से इसे समझा दूंगी। आगे का देख लेते हैं। नेक्स्ट में देखो एक थ्योरी का क्वेश्चन है, फिर एक सवाल है, आप चाहे ये कर लो चाहे ये कर लो, मैं दोनों बताती हूँ। परिनालिका चुंबक की भांति कैसे व्यवहार करती है, यहाँ पे नलका नहीं नालका होगा, परिनालिका कैसे व्यवहार करती है। क्या आप किसी छड़ चुंबक की सहायता से किसी विद्युत धारावाही परिनालिका के उत्तर ध्रुव दक्षिण ध्रुव का निर्धारण कर सकते हैं। तो सबसे पहले कैसे व्यवहार करती है देखो, जब इसमें धारा प्रवाहित करते हैं तो ये एक चुंबक की तरह व्यवहार करती है। किसकी तरह, चुंबक की तरह।
ठीक है, और धारावाही प्रणालिका का एक सिरा उत्तरी उत्तरी ध्रुव की तरह काम करेगा, जैसे मैग्नेट में होते उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव, और दूसरा सिरा दक्षिणी ध्रुव की बात व्यवहार काम करता है। ठीक है, चुंबक के समान ध्रुवों के बीच प्रतिकर्षण बल लगता है, ध्यान रखना, समान ध्रुव होंगे तो क्या होगा, प्रतिकर्षण बल। समान कैसे, जैसे साउथ साउथ से हो, नॉर्थ नॉर्थ से हो, ठीक है, उत्तरी से दक्षिण, दक्षिणी से। और विपरीत ध्रुवों के बीच आकर्षण बल लगता है। विपरीत ध्रुवों के बीच कैसा लगेगा, आकर्षण बल। विपरीत कैसे हो जाएंगे, जैसे नॉर्थ साउथ हो या साउथ नॉर्थ हो, विपरीत में आकर्षण बल लगता है, समान में प्रतिकर्षित। पूछा गया क्वेश्चन ये होता है। ठीक है, इस गुण का उपयोग करके हम धारावाही प्रणालिका के उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव का निर्धारण कर सकते हैं। आप इस तरह से लिख देंगे। उसके बाद ये नहीं आ रहा तो आप ये सवाल कर लो, बहुत ही सिंपल है ये सम्स भी। इसमें पहचानो क्या देखा, फोकस दूरी दे रखी है एफ पंद्रह, अब तले तो क्या लेंगे, माइनस में लेंगे। दूरी पर बनता है और कितनी दूरी पर स्थित है ये बताना। प्रतिबिंब लेंस से दस, बिंब मतलब वी, वी कितना है यहाँ पे माइनस का टेन, माइनस क्यों ले रहे क्योंकि अवतल है। मैं आपको सवाल बताया तो उसमें बता रखा है मैंने, आप प्लेस में देख सकते हैं। कितनी दूरी पर यानी यू हमसे पूछा गया है। लेंस और दर्पण के दोनों के फॉर्मूले अलग अलग होते हैं। दर्पण में ये वाला फॉर्मूला चलता है प्लस में, लेंस में क्या होता है माइनस में लगता है। तो लेंस का फॉर्मूला देखते हैं, one upon B minus one upon U is equal to one upon F. ये होता है लेंस का। दर्पण होता है यहाँ पे प्लस लगा देते, ठीक है। अब वैल्यू लिख, लिख लो यहाँ पे, वी की वैल्यू थी माइनस टेन, ये हमें निकालना है। एफ की वैल्यू कितनी है माइनस का पंद्रह, ठीक है, माइनस का पंद्रह। अब देखो हमें ये, ये वाला निकालना है, यू का मान निकालेंगे तो कैसे करेंगे, वन अपॉन यू बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है, और ये माइनस का माइनस का टेन यही रहेगा। अब जो माइनस का पंद्रह ये किसका बन जाएगा प्लस का, ये जैसा वैसे रहे हम कहीं नहीं लगे, इस माइनस को इधर लेके आ रहे हैं। देखो ये था, इसका फॉर्मूला अगर हम उल्टा फॉर्मूला इधर पसंद करके ले जाएंगे तो ये बन जाएगा। अब इसमें आप करके देख लो आराम से, बी की वैल्यू टेन पसंद करके यही बनेगा, माइनस इसकी थी पंद्रह, फॉर्मूले में माइनस है और एक माइनस में ऑलरेडी वैल्यू में है, तो माइनस का one upon ten minus minus plus का वन अपॉन फिफ्टीन, दस और पंद्रह का एलसीएम लो तीस आएगा, ठीक है, माइनस का तीन हो जाएगा, दस का तीस में भाग देंगे माइनस का दस या तीस, पंद्रह तीस, तीन में से दो क्या एक बचेगा, माइनस का ज़्यादा आ रहा है तो एक बटे यू की वैल्यू आएगी माइनस का एक बटे तीस, वन हटाएंगे तो तीस आ जाएगा। जिन बच्चों ने सवाल की वो वीडियो दे रखे उनको समझ में आ रहा होगा कि वैल्यू कैसे पलट जाती है, ठीक है। तो यू की वैल्यू माइनस तीस निकलेगी, दूरी पर बनेगा। कुछ नहीं है, बस फॉर्मूला दोनों जो वैल्यू दे रखी थी वो माइनस में लेनी है और ये वाला फॉर्मूला पुट कर देना है, इससे आप देखना माइनस तीस आपका आराम से निकल आएगा, ठीक है। इसको माइनस पंद्रह रखना होता है, इसको माइनस दस, बस इससे माइनस तीस आ जाएगा। उसके बाद इसने संग में आरेख भी पूछा, तो आपको अवतल लेंस इस तरह से एक लाइन खींचनी है, ठीक है, अवतल लेंस इस तरह से बनाना है, डैश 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 डैश, यहाँ पे एक प्रतिबिंब बनाना है इस तरह से, ये यहाँ निकाल देना है, एक यहाँ से थोड़ा बड़ा सा बनेगा, ठीक है, ये इससे मिलेगा। प्रतिबिंब ए भी मान लेना, ये दस सेंटीमीटर का दे रखा है, ये टोटल तीस दे रखा है जो हमारा निकल के आया है। प्रतिबिंब खींच लेंगे इसको, यहाँ से डैश डैश करके निकालेंगे, ऐसे आरेख बनेगा। आप सवाल भी कर लेना, उससे आपका हो जाएगा। किराना कभी कभी पूछता है, वैसे ज़्यादातर नहीं आता है, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन है फिजिक्स का, जब फिजिक्स में इतना टाइम लग गया। प्रकाश के परावर्तन से क्या तात्पर्य, प्रकाश के परावर्तन के नियम को चित्र से ही समझाना है, बहुत सिंपल है। जब कोई प्रकाश की किरण किसी चिकने पृष्ठ से टकराती है, ठीक है, चिकना पृष्ठ टकराई और वापस उसी माध्यम में लौट आती है, तो ये घटना प्रकाश का परावर्तन कहलाती है। प्रकाश की किरण का किसी चिकने पृष्ठ से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौट आना प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। ये हो गया इसका। फिर इसके नियम, दो नियम होते हैं, देखो, एक तो आपतित किरण, जाने वाली किरण आपतित और लौट के आ रही है परावर्तित किरण, और अभिलंब डैश डैश डैश, तीनों एक ही तल में होते हैं। पहला नियम ये हो गया, आपतित किरण और परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। दूसरा नियम, आपतन कोण आई, परावर्तन कोण आर, आपतन कोण आई परावर्तन कोण आर के बराबर होता है। दूसरा नियम ये है, इस तरह से आप इसको कर देंगे। फिर श्रेणी समांतर में जोड़ के सूत्र स्थापित करने साइंस का, ये इस तरह से आपको प्रूफ करके लाना है आर वन are to, ठीक है। आप चॉइस में ये परावर्तन करें, इसे बहुत इस तरह से प्रूफ करके लेके आएंगे। अब अगर मैं बताऊंगी तो बहुत टाइम लगेगा। अब इसमें मैंने सवाल करवा दिया। अब देख लेते हैं केमिस्ट्री क्वेश्चन, थोड़ा फास्ट समझाऊंगी। लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है? लेड सीसे को कहते हैं पीबी, और सूत्र कैसे बनाते हैं नाइट्रेट, इसकी वैल्यू होती है टू, इसकी होती है वन। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो क्या बनेगा, P B N O three का होल ट्वाइस, ऐसे बना लिया करो फॉर्मूले, तो ये हमारा आंसर राइट हो जाएगा। मोस्ट में क्वेश्चन कई बार पूछा गया, सल्फर डाइऑक्साइड यानी एस ओ टू का जलीय विलयन कैसा होता है? ये होता है अम्लीय। नेक्स्ट है, कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित कर देगी? जिसका हाइड्रोजन से ऊपर स्थान होगा वो आराम से कर देगी। तो हाइड्रोजन से सक्रियता श्रेणी अगर आपने याद की, टॉप पे पोटेशियम है और बिल्कुल लो पे है आपका एयू। जिंक हाइड्रोजन से ऊपर स्थित है तो ये जिंक ही हाइड्रोजन को विस्थापित कर देगी, बाकी ना कॉपर कर पाएगी, ना सिल्वर, ना मरकरी। क्यों? क्योंकि सक्रियता श्रेणी में हाइड्रोजन से ये नीचे स्थित है तीनों, तो जिंक कर देगी। तीन एमसीक्यू इसके हो गए। अब क्वेश्चन देखो, संतुलित रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं? इसको आप अपनी भाषा में लिखेंगे कि अभिकारक भाग लेने वाले पदार्थ अभिकारक जो इधर भाग लेते हैं और बनने वाले उत्पाद दोनों की संख्या जब बराबर हो तो उस उसे क्या बोलते हैं? संतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। कैसे? जैसे मैंने एम जी लिया और ओ टू लिया, ये अब हो गया अभिकारक, इधर बना एम जी ओ, क्या बना इधर एम जी ओ, ठीक है। अब ये बैलेंस नहीं है, ओ यहाँ पे दो है, यहाँ पे एक ही है, तो हम यहाँ पे दो लगा देंगे। एम जी यहाँ पे टू है तो यहाँ पे टू लगा दिया, अब हमने लगा लिया। अब हम इसे कह सकते हैं कि हमारा समीकरण जो है संतुलित है। कैसे? अभिकारक भाग लेने वाले पदार्थ अपकारक और बनने वाले उत्पाद दोनों की संख्या जब बराबर हो तो उसे रासायनिक या संतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। क्लियर? ऐसे लिख देंगे। उसके बाद C A O C L two का प्रचलित नाम बताना, तो इसका प्रचलित नाम का मतलब है रासायनिक नाम पूछ रहा है, तो सी ए से कैल्शियम, कैल्शियम दो आएगा, ओ से ऑक्सी, सी एल से क्लोराइड, ठीक है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड इसका नाम हो गया। इसे ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं। और जब बुझे हुए चूने की क्रिया क्लोरीन से कराई जाती है तब ये बनता है।
उसके बाद है आईपीएससी की भी तीन चार वीडियो है, उसमें टेस्ट भी मैंने लिया है और जितने हार्ड लेवल तक के भी क्वेश्चन मैंने बताए हैं उसमें कितना हाई पूछ सकता है, सारे करवा रखे हैं। संतृप्त असंतृप्त क्या होते हैं, सिंगल बॉन्ड आए तो संतृप्त है जैसे मेथेन एथेन, और जिसमें डबल और ट्रिपल बॉन्ड आती है वो असंतृप्त होते हैं जैसे मेथीन एथीन, ठीक है, ऐसे प्रोपीन। तो आईपीसी अगर आपने वो वीडियो देखो तो आप कर लेंगे। इसका इसका उल्टा पूछा है अब तक के, जैसे ये चेन मिलती थी तो आपको नाम देना था कि ये एक दो तीन कार्बन हो गए तो मेथेन नाम हो गया, मतलब प्रोपेन हो गया, मेथ एथ प्रोप। सारी टेबल करवाई मैंने, रूल्स भी करवा रखे हैं। तो आपको ये उल्टा बनवाना है चेन, तो इसकी चेन कैसे पेंट मतलब पांच कार्बन हमें लेने, तो इसके लेंगे C H three C H two, bond का ध्यान रखना है, सी सी ओ पे नॉन आता है तो हम सी ओ यहाँ बैठा देंगे, ये नॉन हो गया, फिर ले लेंगे C H two C H three. अब देखो आप एक दो तीन पे आ गया ये, one two three four five three और एक दो तीन चार पाँच, तो अभी वही तो पूछ रहा था थ्री पेंटोनम, तो थ्री पेंटेनॉन, ये इसका आईपीसी नाम, ये चेन आपको बना के देनी है। टू प्रोपेनॉल, प्रोपेनॉल मतलब तीन कार्बन, मेथ एथ प्रोप, और नॉल पे क्या साउंड आता है ओ एच, तो बिठा दो C H three C O H, nol हो गया, यहाँ पे एच बिठा देंगे सी एच थ्री, तो एक दो तीन कार्बन हो गए और ओ एच का नॉल बिठा दिया तो हो गया हमारा propanol, two propanol, one two three, two पे तो नॉल आ रहा है तो ये हमारा टू प्रोपेनॉल बन गया। बॉन्ड ध्यान रखना, ये चार वैलेंसी होती है कार्बन की, पूछी आती है कार्बन की वैलेंसी यानी संयोजकता कितनी होती है चार, इसीलिए हम ऐसे लिख रहे हैं, ये लिख देंगे आप। फिर परमाणु क्रमांक उनतीस का तत्व ना, नाम लिखिए और आवर्त सारणी का क्या बताना, उपवर्ग बताना है। तो ट्वेंटी वन को अगर आप फैक्टर करवाता है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तो ऐसे तोड़ते हैं टू एट, ठीक है, एटीन, ये कितने हो गए ट्वेंटी एट और वन, तोड़ेंगे तो ये आएगा। और आवर्त पूछ रहा तो इसका फर्स्ट बी आवर्त में इसको रखा गया है। तत्व का नाम ये उप, उपवर्ग हो गया, फर्स्ट बी में रखा हुआ है, इसका नाम बता देती हूँ। और तत्व का नाम पूछा है तो ये कॉपर का होता है, ट्वेंटी नाइन किसका होता है कॉपर का, ठीक है। तत्व का नाम कॉपर हो गया, इसका परमाणु विन्यास होता है ट्वेंटी नाइन होता है। अगर विन्यास करवाता तो हम तोड़ के ऐसे लिख देते हैं इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में।
ठीक है, लास्ट में बना रहा है। इसका उपवर्ग पूछे तो फर्स्ट बी उपवर्ग में रखा गया है। तत्व का नाम क्या हो गया? कॉपर, और फर्स्ट बी में रखा गया। इलेक्ट्रॉन विन्यास करवाता तो ऐसे तोड़ते ही टू एट एट करके करते हैं ना, two eight S P D F जो कक्ष भरे जाते हैं, टू एन ए स्क्वायर इसमें निकालते हैं। ठीक है, अभी मैंने शॉर्ट में बता दिया। फिर द्विविस्थापन क्रिया, इसको इसमें जगह चेंज कर जाते हैं। कैसे देखो, इसमें पहले आप एग्जांपल बताती हूँ रिएक्शन में किस तरह से अदला बदली हो जाती है जगह की। तो आप N A two S O four sodium sulphate ले लिया है, B S C L two ले लिया है, अच्छे से लिखो N A two S O four plus B S C L two ऐसे बनाएंगे तो एन ए तो सी एल से क्रिया कर लेगा, हल हो गया, और B A S O four से ये इसका स्थान ले लेगा, तो बी ए एस ओ फोर ये हो गया प्लस एन ए सी एल हो गया। ठीक है, बैलेंस करने के लिए यहाँ पे दो और दो है तो यहाँ पे टू लगा देंगे, ये हो गया। तो एन ए ने सी एल से कर ली, इसने इससे कर ली, तो एक दूसरे का अदला बदली हो गई। डेफिनेशन कैसे लिखेंगे? ऐसी अपक्रियाएं जिसमें अधिक अपक्रियाशील पदार्थ कम अपक्रियाशील पदार्थ को उसके यौगिक से अलग कर देता है, तो ये अपक्रिया विस्थापन अपक्रिया या द्विविस्थापन अपक्रिया कहलाती है। ठीक है, आयनों को भी कर देगा इसी तरह से। या ऐसे लिख दो, ऐसी अपक्रियाएं जिसमें अपक्रियकों के बीच आयनों का आदान प्रदान होता है उसे द्विविस्थापन अपक्रिया कहते हैं। और अवक्षेप के रूप में प्राप्त होता है तो ये एन ए सी एल अवक्षेप बन जाएगा, आयनों के रूप में आदान प्रदान होता है। ठीक है, एन ए ने सी एल से कर ली, और जो अभी बोल रही थी मैंने कि अधिक वाला कम को विस्थापित करता था तो विस्थापन हो जाएगा। द्विविस्थापन में आप लिखेंगे आयनों का आदान प्रदान होता है, इस तरह से कर लेना। फिर आपको ये सात नंबर में आते हैं, ये आपको रिएक्शन याद होनी चाहिए कि जिंक की क्रिया इससे कराएं तो क्या होगा, क्लोन की कराएं तो क्या होगा, ये देख लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले जिंक का फॉर्मूला आना चाहिए आपको। ये जिंक हो गया यानी दस्ता, इसकी क्रिया एन से यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड से करा रहे हैं, तो आपका बनेगा N A two Z N O two, sodium zincate. Hindi में क्या बोलेंगे इसे? Sodium zincate plus hydrogen gas निकल जाएगी एच टू। ठीक है, यहाँ पे टू कर लेना इसको, ये बैलेंस हो जाएगा two N O H, N A दो हो गए, एच भी दो हो गए, ओ भी टू हो गए। ठीक है, तो इसका नाम हिंदी में ऐसे लिख देना, सोडियम, सोडियम जिंकेट। ये होगी केवल रिएक्शन रिएक्शन देनी है, आप देख सकते हैं बहुत इजी होते हैं ये, केवल रिएक्शन। ये हो गया। दूसरा, क्लोरीन की बुझे हुए चीने से, अभी मैंने आपको बताया था ब्लीचिंग पाउडर, वो यही है। बुझे हुआ चूना क्या हो गया, सी ओ एच का होल टू एच। बिना बुझा होता है तो वो सी ए ओ होता है, ठीक है। ये बुझा हुआ है जो मैंने लिखा। क्लोरीन से क्रिया कराओ तो आपका वही ब्लीचिंग पाउडर बन जाएगा, C A O C L two. Question वही था, बस घुमा के पूछ लेता है तो आप कंफ्यूज जाते हो। इससे क्या बन जाएगा, C A O C L two और प्लस पानी निकल जाएगा एच टू ओ, या H two O, H two O, bleaching powder और पानी बनेगा, ठीक है। ये दूसरी रिएक्शन होगी, बहुत सिंपल होते हैं ये, फॉर्मूला होना चाहिए। अब कॉपर ऑक्साइड की क्रिया किससे कराई जा रही है, H two S O four से। तो कॉपर सल कॉपर ऑक्साइड की क्रिया किससे करानी है, H two S O four से। तो C U O plus H two S O four इससे करा दो तो कॉपर सल्फेट से क्रिया करेगा, कॉपर सल्फेट बन जाएगा प्लस पानी बन जाएगा। बैलेंस करना मैंने आपको सिखाई है यहाँ पे, तो यहाँ पे दो है तो यहाँ पे दो कर देंगे, यहाँ पे भी दो कर देंगे, ठीक है, और यहाँ पे भी दो कर देंगे। अब ये सब बैलेंस हो जाएगा। ये सी यू है, copper sulphate two H two O, ये हो गए तीन। ये नहीं करनी तो आप अथवा में देखो, जिप्सम को जब तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर गर्म कर, जिप्सम वही है जो प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है, ठीक है, सीमेंट की तरह होते हैं जो, तो इसको गर्म करेंगे तब क्या होता है, इसका फॉर्मूला आना चाहिए। तो जिप्सम का फॉर्मूला होता है C A S O four plus dot two H two O. तीन सौ तिहत्तर केल्विन बोला तो यहाँ पे तीन सौ तिहत्तर केल्विन आप लिख देंगे, ठीक है। अब इससे बनेगा आपका plaster of Paris C A S O four, जिसे calcium hemihydrate, calcium sulphate hemihydrate कहते हैं, one by two H two O ये बना, plus three by two H two O ये बनेगा जिप्सम को गर्म करेंगे तो। Calcium sulphate hemihydrate C S O four point one by two H two O plus three by two H two O, उल्टा कर देंगे, ठीक है। अगर इसको हीट करेंगे तो ये बन जाएगा, इसको करेंगे तो ये बन जाएगा। केवल रिएक्शन पूछे तो ये हो गया। लॉन्ग में आपको या तो ऐसे इस तरह से रिएक्शन आएंगे भी बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है, ऐसे रिएक्शन दे देगा, या फिर साबुनीकरण, बहुलकीकरण, एस्ट्रीकरण, साबुनीकरण मैंने अच्छे से करवाए, इनको आप अच्छे से कर लो, ये आ जाएंगे। या फिर जो मैंने पांच टॉपिक चार करवाए हैं, धावन soda, baking soda, bleaching powder, ठीक है, इनको बनाने की विधि, और ये प्लास्टर ऑफ पेरिस, इन चारों में से भी बनाने की विधि, नाम और सूत्र पूछे जाते हैं जरूर। आप ये लॉन्ग में तैयार कर लो केमिस्ट्री में बस, क्लियर। अब इसमें देखो शुष्क बुझे चूने पे क्लियर, ये अभी वही है जो ब्लीचिंग पाउडर में मैंने करवाया था, ठीक है, अभी जैसे बताया था इसमें क्या, इसकी क्रिया क्लोरीन से करा दो, अभी ब्लीचिंग पाउडर बनेगा, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड से कहते हैं, प्लस पानी बन जाएगा एच टू ओ। ठीक है, ये एच टू है यहाँ पे लास्ट में, ये तो अभी कराई दी थी। लास्ट वाली देखो अब, कार्बन डाइऑक्साइड की क्रिया चूने के पानी से करवा रहे हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड ले लो सी ओ टू, सल्फर होती तो एस ओ टू, चूने के पानी से करवा दो, ये बनेगा calcium carbonate C A C O three plus पानी बन जाएगा, सी ए सी ओ थ्री और एच टू निकल जाएगा। ये हो गया, सारी रिएक्शन हो गई, ये हो गया केमिस्ट्री कंप्लीट। अब फटाफट देख लेते हैं बायो जल्दी जल्दी से। बायो के एमसीक्यू देखो, मनुष्य में प्रमुख उत्सर्जी अंग, उत्सर्जी अंग आपको याद होने चाहिए, त्वचा, फेफड़े, वृक्क, इसमें से प्रमुख कौन सा वृक्क यानी किडनी से कहते हैं। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, टायलिन पाया जाता है। कितनी जोड़ी ग्रंथि और तीन जोड़ी। पित्तरस कहाँ बनता है, ये सब आने चाहिए इस kidney, K I D N E Y है। ठीक है, ये पुरुष में लिंग सूत्र कौन सा होता है, एक्स वाई। अगर फीमेल में मादा में पूछे तो एक्स एक्स आएगा। ठीक है, पुरुष में पूछे तो एक्स वाई। ये हो गया। प्यूरिन क्षारी, ये चार होते हैं ना, एडेनिन, साइटोसिन, यूरेसिल, थायमिन, तो इसमें एडेनिन है। दूध के दांतों की संख्या बहुत सिंपल है, बीस होती है, टोटल बत्तीस होते हैं। ये फुल फॉर्म सारी इंपॉर्टेंट है, सी एन जी की कर लो आप, L P G liquid petroleum gas, A D P, A D P, A T P, N A D, ये तो आती ही हैं। ए टी पी के कैसे लिखेंगे, एडिनोसिन, एडिनोसिन आप कॉपी पे नोट डाउन कर लो, एडिनोसिन ट्राई फॉस्फेट। ठीक है, ये तो होगी एटीपी की। एडीपी की सेम रहेगी, एडिनोसिन बस ट्राई की जगह आप क्या कर दोगे, डाई, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट, ये हो गया। अब एनएडीपी की देख लो, एन से लिखेंगे nicotinamide, nicotinamide, adenine, adenine di, D से डाई, फिर लिखेंगे न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियो, न्यूक्लियोटाइड ऊपर लिख देती हूँ, निकोटिनामाइड एडिनाइन। ठीक है, उसके बाद डाई, डाई पे ये मात्रा नहीं आएगी, डाई न्यूक्लियोटाइड। और पी से सब्जे में फास्फेट है, पी से आपको फास्फेट ही लिखना है। फुल फॉर्म सीएनजी की याद होनी चाहिए, compressed natural gas, LPG liquid petroleum gas, इनकी फुल फॉर्म आपको आनी चाहिए। अब अंतःनिषेचन और ये ले लो, सिंपल होते हैं बहुत ही। अंतर आपको धमनी शिरा, रुधिर लसिका ये याद होने चाहिए, समझा समृद्धि आपको एक ना एक पेपर में जरूर मिल जाएगा। अंतर्निषेचन इसी में डेफिनेशन में इसका जो नाम है इसी में इसकी डेफिनेशन छुपी है। कैसे लिखेंगे? जब निषेचन क्रिया शरीर के अंदर होती है तब उसे अंतर्निषेचन कहते हैं। ठीक है, जब निषेचन क्रिया शरीर के अंदर होती है तो उसे अंतर्निषेचन कहते हैं। जब शरीर की क्रिया शरीर के बाहर होती, जब शरीर मतलब निषेचन की क्रिया कैसे लिखेंगे? जब निषेचन की क्रिया शरीर के बाहर होती है तो उसे बाहर निषेचन कहते हैं, और जब निषेचन की क्रिया शरीर के अंदर होती है तो अंतर्निषेचन कहते हैं। ठीक है, अंतर्निषेचन। एग्जाम्पल जो शरीर के अंदर होती है निषेचन क्रिया वो कौन कौन से एग्जाम्पल है? एक तो पक्षी हो गए, जितने भी पक्षी हैं वो भी अंदर ही करते हैं शरीर के, और जितने भी स्तनी हो गए, स्तनधारी, ये ठीक। और दूसरा जो बाहर करते हैं निषेचन क्रिया को, बाहर करने वाले जंतु के एग्जाम्पल हैं आपका मछली हो गया, उभयचर में आपका मेढक ले लो, ये निषेचन की क्रिया शरीर के बाहर करते हैं। ठीक है, अब देख लेते हैं संकर और संकरण। संकर किसे कहते हैं? जब दो विपरीत लक्षणों वाले नर तथा मादा के मध्य जनन कराया जाता है तो उसे संकर कहते हैं, और उनसे उत्पन्न होने वाली संतानों को संकरण। ठीक है, इसका जस्ट उल्टा करना है एक मिनट को, कैसे लिखेंगे आप कि जब विपरीत लक्षणों वाले नर तथा मादा के मध्य जनन कराया जाता है तो उसे संकरण कहते हैं। ठीक है, और इससे बनने वाली या उत्पन्न होने वाली संतानों को संकर कहा जाता है। जो संतान उत्पन्न होगी उसे संकर बोलेंगे, और जो मेल और फीमेल के बीच में बीज क्रिया कराई जाती है उसे बोलते हैं संकरण। ठीक है, जो मेंडल ने करवाया था, दो पौधों के बीच मटर का पौधा लिया था, दो किस्मों का, और ये नंबर यहाँ पे आप देख सकते हैं, चार नंबर में ये, दो दो नंबर में तो ये थे। अब देख सकते हैं पित्तरस क्या होता है, ये कहाँ स्रावित होता है और कहाँ पे एकत्रित होता है। ये एक रस से निकलता है पित्तरस। ठीक है, तो डेफिनेशन कैसे लिखेंगे पित्तरस की कि यकृत द्वारा स्रावित, यकृत से यानी लीवर से निकलता है, यकृत सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत होती है। यकृत द्वारा स्रावित क्षारीय पाचक रस, ये कैसा होता है? क्षारीय पाचक रस पित्तरस कहलाता है। अम्लीय क्षारीय मैंने आपको केमिस्ट्री में भी करवाए थे। सात से पीएच मान सात से कम हो तो अम्लीय होता है प्रकृति, सात से अधिक हो तो क्षारीय, और सात हो तो उदासीन। जल का उदासीन मिलन बहुत पूछा था, जो कि उदासीन होता है तो उसका पीएच मान सात होता है। तो ये डेफिनेशन होगी, यकृत द्वारा स्रावित क्षारीय पाचक रस पित्तरस कहलाता है और ये पित्ताशय में रहता है, यानी गाल ब्लेडर, जिसे इंग्लिश में गाल ब्लेडर कहते हैं। पित्ताशय में रहता है और ये क्षारीय प्रकृति का होता है, ठीक है, यकृत से स्रावित होता है, पित्ताशय में इकट्ठा रहता है, ऐसे आप लिख देंगे। अथवा मैं, मैं चाहूँ तो ये क्या करना है आपको, पुष्प की अनुदैर्ध्य कार्ड का नामांकित केवल चित्र बना के आपको डिफाइन करना है। यहाँ पे चित्र बनाना बस। परागण क्रिया निषेचन से किस प्रकार भिन्न है, अब ये पूछा है इसमें। निषेचन तो मैंने अभी आपको बता ही दिया, मेल और फीमेल के बारे में कराते हैं, अंत बाह्य ये हो गया। परागण क्रिया क्या होती है देख लो। एक पुष्प के परागकण जब उसी जाति के पुष्प के वर्तिकाग्र यानी स्टिग्मा पर, वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं तो इस क्रिया को परागण या पॉलिनेशन कहते हैं, ठीक है। जब एक पुष्प के परागकण उसी जाति के पुष्प पर, जैसे गुलाब के पेड़ के कोई पराग, जो गुलाब पौधा है उसी फूल के परागकण किसी उसी गुलाब के फूल पर दूसरे पे बैठ जाए, मतलब उसी जाति के गुलाब पे ही बैठे हैं, ठीक है, तब जो वर्तिका पर पहुंचेंगे उस क्रिया को परागण कहते हैं, यानी पॉलिनेशन। तो ये हो जाएगा एक पुष्प के परागकण जब उसी जाति के पुष्प के वर्तिका पर पहुंचते हैं, वर्तिकाग्र पर, तब इस क्रिया को परागण कहते हैं, यानी पॉलिनेशन। ये दो प्रकार का होता है, स्वपरागण और परपरागण। स्व में एक ही पुष्प पे रहेंगे और उसमें परपरागण में क्या होता है, किसी दूसरी जाति के पुष्प के बीच में। ये मैंने पहले भी करा चुकी हूँ, ज़्यादा रेट में अब नहीं बता रही मैं, वैसे भी ऑलरेडी इतना हो चुका है। शुद्ध लंबे और शुद्ध बौने पौधे क्या होते हैं, ये मेंडल का प्रथम नियम, प्रभाविता का नियम। संकर संकर बता ही दिया मैंने, मेल और फीमेल के बीच में जो प्रक्रिया कराई जाती है वो संकरण और उनसे उत्पन्न होने वाले संतानें संकर कहलाती हैं। तो इन्होंने बोला था मेंडल ने मटर के पौधे पे इन्होंने प्रयोग किए थे मटर के पौधे पर। मटर का वैज्ञानिक नाम आता है पाइसम सैटाइवम। जो जो क्वेश्चन पूछा था वो बता देती हूँ, पाइसम सैटाइवम। और इन्हें आनुवांशिकी का पिता कहा जाता है। आधुनिक के पूछे तो टी एच मॉर्गन है। और उन्होंने किस पौधे पर प्रयोग, उन्होंने कौन से उस पर किए थे, फल मक्खी पर प्रयोग किए थे अपने। किसने, टी एच मॉर्गन ने। उन्हें आधुनिक आनुवंशिकी का पिता कहा जाता है। और नॉर्मल पूछे आनुवंशिकी के पिता कौन है, तो वो है ग्रेगर जॉन मेंडल, जो कि ऑस्ट्रिया देश के थे। मटर पे उन्होंने प्रयोग किए थे, बहुत ही फेमस। तीन नियम दिए थे उन्होंने, प्रभावता का नियम, पृथक्करण का नियम और स्वतंत्र अवयव का नियम। तो ये है ना प्रभावता का नियम। उन्होंने बोला था कि जब दो विरोधी लक्षणों के बीच, पौधों के बीच, जब दो विरोधी लक्षणों के बीच क्या कराते हैं, संकरण कराते हैं, तो प्रथम पीढ़ी में सभी पौधे लंबे उत्पन्न होते हैं और जो लंबे उत्पन्न होते हैं लंबापन, और जो छिप जाते हैं उसे बौनापन कहा जाता है। तो आप कैसे लिखेंगे, तो आप अपनी भाषा में लिखेंगे कि इस नियम के अनुसार जब दो परस्पर विरोधी लक्षण वाले पौधों के बीच ठीक है, जब दो परस्पर विरोधी लक्षण वाले पौधों के बीच संकरण कराया जाता है तो उनकी संतानों में केवल प्रभावी लक्षण ही दिखाई देता है और दूसरा लक्षण छिप जाता है। जो दिखाई देता है उसे प्रभावी लक्षण कहते हैं, मतलब लंबापन कहते हैं, और जो छिप जाता है उसे अप्रभावी या बौनापन कहते हैं। ये इनका नियम है, ठीक है, ये आप लिख देंगे। लास्ट में आपको बायो में आपका डार्विन लैमार्क बात ये लॉन्ग याद कर लेने हैं, ठीक है। और इधर इस चैप्टर में से आपको हृदय, मनुष्य की आहार नाल जिसका पाचन तंत्र ये वाला, श्वसन, उत्सर्जन, प्रकाश संश्लेषण, ये लॉन्ग आपको तैयार कर लेने, इनमें से आपका हंड्रेड परसेंट बोर्ड के एग्जाम में मिल जाएगा। लास्ट में से डार्विन बाद, लैमार्क बाद, मेंडल के तीनों नियम ये याद कर लो। स्टार्टिंग में उत्सर्जन, हृदय वाला, आहार नाल, ठीक है, श्वसन वाला हो ही गया, प्रकाश संश्लेषण, ये चार पांच लॉन्ग में बार बार बता चुकी हूँ, उनको अच्छे से आप तैयार कर लो। उत्सर्जन किसे कहते हैं, ठीक है। और मानव के जो मनुष्य में वृक्क यानी किडनी की क्रियाविधि को नामांकित चित्र की सहायता से आपको समझाना है। तो उत्सर्जन क्रिया कैसे कहते हैं? शरीर में उपापचय क्रिया के बनने के फलस्वरूप या उपापचय क्रिया के होने के बाद जो हानिकारक पदार्थ बनते हैं उनको शरीर से बाहर निकालना, बाहर निकालने की प्रक्रिया को ही उत्सर्जन कहते हैं। अपनी भाषा आप लिख देंगे। उत्सर्जी अंग कौन कौन से होते हैं? एक तो वृक्क, सबसे मेन है आपका वृक्क जिसे किडनी कहा जाता है, ठीक है, और इसकी इकाई नेफ्रॉन भी बोली जाती है, नेफ्रॉन इसकी इकाई होती है। और दूसरा आपका त्वचा जो पसीने के रूप में निकालता है, ठीक है, यकृत, लीवर, ये भी आपका उत्सर्जी अंग है, सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। यकृत क्या करता है? क्वेश्चन पूछा था कि अमोनिया को यूरिया में कौन बदलता है? अमोनिया क्या होती है? एन एच थ्री, यूरिया मतलब N H two C O N H two, जो खाद बनती है N H two C O N H two formula होता है यूरिया का। प्रयोगशाला में सबसे पहले बना था मेथेन गैस अभिव्यक्ति, सबसे पहले गैस जो पूछी तो मेथेन, यौगिक का नाम है तो यूरिया है। तो अमोनिया को यूरिया में कौन बदलता है? यकृत ही बदलता है, पेपर में कई बार पूछा गया। यकृत से कौन सा रस निकलता है? पित्त रस, इसे बाइल जूस कहते हैं। तो ये हो गया। उसके बाद ये क्रियाविधि आपको खुद से समझा दे देनी है, ठीक है, या फिर कायिक जन कैसे कहते हैं ये लिख दो। तो इस तरह से पूरा हो जाता है। टाइम भले इतना लगा पर आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए। फिजिक्स में न्यूमेरिकल में ज़्यादा टाइम लग गया बताने में, बाकी केमिस्ट्री तो जल्दी होगी, बायो भी। तो जितना मैं बताती जा रही हूँ आप उतना करते चलिए, आपके हंड्रेड परसेंट नंबर सिक्योर पूरे हो जाएंगे, आप पूरा पेपर करके आएंगे। बस आपके अंदर एक जोश होना चाहिए और आप अपनी कॉपी पे ज़रूर जब भी लिख सुने, वीडियो देखें, कुछ भी करें, नोट्स बनाते चलो प्रॉपर, जिससे कि आपके एग्जाम में हेल्प हो। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर लीजिए। इसी तरह से आपके हिंदी इन्हीं सभी के प्री बोर्ड के सॉल्यूशन मिल जाएंगे। उससे पहले भी मैंने बहुत सारे डाले हुए हैं और कोई भी आपको टॉपिक समझ में नहीं आ रहा तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Thank you so much.